Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। ब्रेकआउट की तैयारी कर लो क्योंकि आने वाला समय पूरी तरीके से ब्रेकआउट का होने वाला है। यहाँ से बड़ी तैयारी अगर आपने नहीं करी है तो फिर एक बड़े प्रॉफिट, एक बड़ी रैली से वंचित रह जाएंगे, क्योंकि ये 300% की रैली नहीं है, ये आफ्टर हाल्विंग की रैली है जो कि 2025 तक एक्सपेक्टेशन है कि चलने वाली है। तो ऐसे में ये जो रैली है इसका भरपूर फ़ायदा Shiba Inu यहाँ से उठाने वाला है। यहाँ से ब्रेकआउट की बात जब हम करते हैं और शिबा बर्निंग को लेकर करते हैं कि शिबा की जो बर्निंग है वो 162% इंक्रीज़ हुई है, इस कारण से ब्रेकआउट आएगा, तो यहाँ पर थोड़ी हास्यप्रद बात हो जाती है। मैं बिल्कुल भी इस बात का सपोर्ट नहीं करता कि केवल बर्निंग के कारण शिबा में रैली आ जाएगी, बिल्कुल नहीं, ये पॉसिबल ही नहीं है अभी के हिसाब से, क्योंकि इतनी कोई खास बर्निंग हुई नहीं है कि जिस कारण से एक बड़ी रैली आए। लेकिन अगर मार्केट में न्यूज़ देखें तो शिबा बर्निंग हुई है, 162% बर्निंग रेट जंप हुआ है, लेकिन यहाँ पर ब्रेकआउट के पीछे दूसरे रीज़न है जिस इस वीडियो में जिसको मैं कवर करने वाला हूं। तो एंड तक वीडियो वॉच करना, क्यों ब्रेकआउट आने के चांसेस लग रहे हैं इसके ऊपर गहन हम डिस्कस करने वाले हैं। एक डायरेक्शन मिलेगा Shiba Inu को लेकर कि कहाँ आगे का मुकाम किस टाइप से हो सकता है। एंड तक वीडियो वॉच करना, चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और एक शिबा के ऊपर अच्छा सा कमेंट्स लिखना कि शिबा कहाँ तक जा सकता है आपके हिसाब से, क्योंकि सब लोग कमेंट्स लिखते हैं ना तो कहीं ना कहीं कम्युनिटी को एक मैसेज जाता है कि सब लोग इस टाइप से सोच रहे हैं, एक तरीके से पॉइंट, एक तरीके से माइंड सेट मालूम पड़ जाता है सभी का। तो कमेंट्स भी पढ़ा करो और सिंपल सा कमेंट्स भी किया करो। तो सबसे पहले तो हम शुरुआत करेंगे btc से। अगर इस न्यूज़ से शुरुआत करते चलो, सबसे पहले तो यहाँ पर बताया गया है कि Shiba Inu कम्युनिटी के माध्यम से जो बर्निंग है उसको एग्जीक्यूट किया गया है यहाँ पर, और लाखों मीम सिक्कों को डेड वॉलेट में ट्रांसफ़र करके डेड कॉइन में भेज दिया गया है, और साथ ही एक दर्जन मिलियन से अधिक शिबा टोकन को नष्ट करने में यहाँ पर सफलता हासिल हुई है। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि एक बर्न ट्रैकर से पता चला है कि 24 घंटे में शिबा बर्न दर में 162% इंक्रीजमेंट यहाँ पर देखने को मिला है, और पर्याप्त मात्रा में कुल लगभग 16 मिलियन टोकन यहाँ पर शिबा टोकन को डिस्ट्रॉय किया गया है ब्लॉकचेन पते पर ले जाके। तो यहाँ पर बड़ी यहाँ बर्निंग है, क्योंकि काफ़ी समय से बर्निंग को लेकर कोई अपडेट नहीं आ रही थी, और ये बर्निंग कहीं ना कहीं एक अच्छे मैसेज तो ज़रूर देगी कम्युनिटी के बीच में। इन सब के बीच जो ब्रेकआउट की बात यहाँ पर की जा रही है वो यहाँ पर कहा गया है कि Shiba Breakout का प्रयास कर रहा है, क्योंकि बिटकॉइन की हाल्विंग आने वाली है 11 दिन से से उसके बाद बिटकॉइन एक नया एटीएच बनाने वाला है, ये एक बड़ी बात है। तो चलो शुरुआत सबसे पहले btc से करते हैं। देखो btc ने एक करेक्शन मार्केट को दिया है और करेक्शन देने के बाद मार्केट दो तीन बार इस रेंज में छाछठ इकसठ हज़ार, फिर से छाछठ इकसठ हज़ार पर पहुंचा है। उसके बाद मार्केट ने फिर से एक करेक्शन दिया है और बाउंस बैक करते हुए मार्केट 69,000 डॉलर के करीब आ चुका है। इन्वेस्टरों को यहाँ पर लगने लग चुका है क्योंकि हाल्विंग को 11 दिन से ऐसे, तो ऐसे में मार्केट कभी भी ऊपर की दिशा में एक नया ऑल टाइम हाई बना सकता है। तो ऐसे में हर इन्वेस्टर इस प्राइस पर बाय करके अपने पास btc को होल्ड रखना चाहता है और यही कारण है कि मार्केट बासठ छाछठ हज़ार पर आने के बाद रिवर्स लेता है और 69,000 डॉलर के करीब आ जाता है। जब यहाँ पर आप लोग सोचते हैं कि यार 69,000 या सेवन हंड्रेड, सेवन थाउजेंड डॉलर के करीब आने के बाद मार्केट रुक क्यों जाता है, मार्केट फिर एक महीने से यहाँ पर भी आया, एक बार यहाँ आया, फिर यहाँ आया, लेकिन कुछ टाइम बिताने के बाद नीचे क्यों चले जाता है? भाई सिंपल सा लॉजिक है कि देखो अगर सत्तर हज़ार डॉलर पे पहुँचता है तो मार्केट पे जो बाइंग है ना वो रुक जाती है, बाइंग रुक जाती है और वेट करते हैं कि यार इसके पार तो फिर जाएगा नहीं मार्केट अभी, और पता नहीं है जाए नहीं जाए, ये कहीं ना कहीं मनोवैज्ञानिक दबाव ये भी रहता है। तो सत्तर हज़ार पे कोई भी बाय नहीं करना चाहता क्योंकि ये एक रजिस्टेंस काम कर रहा है एक महीने से, पिछले एक महीने से सत्तर हज़ार बहत्तर हज़ार एक तरीके से रजिस्टेंस का काम कर रहा है, जो कि हर कोई व्यक्ति समझ रहा है कि इस रजिस्टेंस पर अगर मैं बाय करूँगा तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये तो एक बैरियर है, इसके ऊपर प्राइस जा नहीं रही है, नीचे जरूर जा रही तो मुझे तो लॉस हो जाएगा। तो वेट करते लोग छाछठ हज़ार इकसठ हज़ार पर आने का। अब यहाँ पर एक असली पिक्चर क्या होगी, आफ्टर हाल्विंग। आफ्टर हाल्विंग के बाद एक नया एटीएच के साथ बिटकॉइन आगे जाएगा और उस बीच जैसे ही बिटकॉइन ने धीरे धीरे, पहले तो ये चौहत्तर हज़ार पार धीरे धीरे करेगा, सत्तर से चौहत्तर हज़ार डॉलर धीरे धीरे जाएगा और जैसे ही पिचहत्तर हज़ार पर पहुंचता है एक नया एटीएच बनेगा, एक नया ऑल टाइम हाई बनेगा और उसके बाद मार्केट तेज़ी से ब्रेकआउट देगा। कारण सिंपल है क्योंकि फिर जाके जितने भी बायर है ये जो बैरियर टूटने के बाद एक्टिव होंगे और एंट्री लेंगे और इसके बाद मार्केट ऑल टाइम हाई बनाएगा। समझ गए? उसके बाद शिबा की असली पिक्चर शुरू होगी क्योंकि जब btc ATH high एक अपना ऑल टाइम हाई बनाएगा उसके बाद शिबा में ट्रेड होगी। वैसे तो शिबा में सत्तर हज़ार से ऊपर जाते जाते ही ट्रेड होने लग जाएगी क्योंकि मार्केट एक रेंज दो चार दस परसेंट बीस परसेंट की दिखाने लगेगा तो उसके बाद मार्केट पंप दिखाएगा, तो शिबा में भी वो पंप आपको देखने को मिलेगा। लेकिन शिबा का जो ब्रेकआउट है वो जैसे ही btc ETH ATH पार करेगा उसके बाद दिखेगा असली रंग। यहाँ पर स्पष्ट तौर पर तीन चार प्रयास ब्रेकआउट के बताए गए हैं, कौन-कौन से अटेम्प्ट है। तो सबसे पहले ये कहते हैं कि जिस टाइप से मार्केट ने गिरावट दी और उसके बाद मार्केट ने कमबैक किया है, वो एक बड़ी वजह है। और इसके अलावा ये कहते हैं कि अभी हाल ही में एक बड़े क्रिप्टो करेंसी प्लेटफॉर्म नेस्डेक ने, नेक्सो ने अपने यहाँ शिबा को लिस्ट किया है और उसके अलावा उन्होंने एज ए पेमेंट ट्रांजेक्शन में भी उसको यूज़ कर लिया है, यानी कि शिबा को बाय सेल ही नहीं कर सकते, उसको पेमेंट में भी यूज़ कर सकते, मतलब लेन देन में भी उसका यूज़ किया जा सकता है। तो ये एक बड़ी वजह रहेगी क्योंकि वहाँ पर शिबा ट्रेड होने लग जाएगा। इसके अलावा ये अगली बात कहते हैं कि इनकी जो टीम मेंबर है, टीम के सदस्यों सहित कई विश्लेषकों को उम्मीद है कि अप्रैल के अंत में आगामी बिटकॉइन हाल्विंग के बाद shiba inu अपनी कीमत के मामले में एक नया ऑल टाइम हाई बना सकता है। तो ये भी एक कहीं ना कहीं जो एनालिसिस है, एनालिटिक्स एनालिस्ट है, उन लोगों को लग रहा है कि btc के बाद, btc हाल्विंग के बाद शिबा एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा। इसके बाद तीसरी बड़ी वजह यहाँ पर यह बताई जा रही है कि एक विश्लेषक है, उनका नाम मैं यहाँ पर नहीं कहूँगा, उन्होंने ट्वीट किया था कि btc की हाल्विंग रुकने के बाद जो shiba inu है वो कहाँ तक पहुँचेगा। तो बताया गया है कि btc 0.001 से अधिक के नए ऐतिहासिक शिखर पर पहुँचने वाला है। ये एक बड़ी बात यहाँ पर कही गई है क्योंकि हाल्विंग के बाद जिस टाइप से एक्सपेक्टेशन लग रहे हैं, लूसी ने भी कई बार ट्वीट करके बोला है कि जो शिबा है वो वन सेंट तक पहुँचने के आगामी दिनों में सफलता हासिल करेगा। तो उसको देखते हुए यहाँ पर यही चीज़ बताई गई है कि अन्य अल्ट कॉइन के साथ साथ और बिटकॉइन की हाल्विंग के बाद जिस टाइप से एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं, शिबा एक नया ऑल टाइम हाई बताएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि अल्ट कॉइन का नाम भी लिया है जो कि काफ़ी सर्वकालीन उच्च स्तर पर पहुंच सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं dogecoin, Cardano, Solana, XRP, ये चार कॉइन को उन्होंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। इनमें भी बड़ी ग्रोथ आ सकती है क्योंकि अगर आज की कंडीशन में देखें तो XRP ने कुछ भी पंप नहीं दिया, 300% की रैली भले आ गई लेकिन नहीं आई उसमें। सोलाना ने ज़रूर यहाँ पर थोड़ा सा एफर्ट दिया है, कार्डानो ने भी ज़्यादातर कम लो कम प्रॉफिट ही दिया है। जब बिटकॉइन 60% बढ़ा लेकिन कार्डानो खुद उससे नीचे बढ़ा है। डोज कॉइन ने ज़रूर यहाँ पर अच्छी प्रॉफिट निकाल के दिया है। तो चार पांच क्रिप्टो करेंसी इन्होंने यहाँ पर इंक्लूड करी है। इसके अलावा लूसी की भी एक ऑफिशियली ट्वीट कहते हैं कि लूसी ने हाल ही में उम्मीद जताई थी कि बिटकॉइन में सब कुछ ठीक ठाक रहेगा और शिबा एक नया ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा। तो ये भी एक बड़ी वजह बताई जा रही है। और शिबेरियम तो है ही सही, जो नए माइलस्टोन पर माइलस्टोन बना रहा है, चार सौ तेरह मिलियन डॉलर चार सौ चार सौ तेरह मिलियन ट्रांजेक्शन के ऐतिहासिक शिखर पर पहुंच गया है। वॉलेट में अच्छी खासी बढ़ोतरी यहाँ पर देखने को मिली है। तो ये भी एक बड़ी वजह रहेगी जो शिबा को एक नए ऑल टाइम हाई की तरफ ले जाएगी। तो हम देखें तो जिस टाइप से चीज़ें आगे बढ़ रही है उसको देखते हुए ये चीज़ें सब पॉसिबल है, क्योंकि Shiba Inu को लेकर बड़े हिट यहाँ पर लगने का आसार है। और अकेले Shiba Inu नहीं बढ़ेगा, मैं आपको बता दूं, जैसे ही ATH BTC तोड़ेगा उसके बाद पूरे क्रिप्टो मार्केट में एक बुल रन आएगा, एक नई लहर आएगी जो कि पूरे क्रिप्टो मार्केट को हिला के रख देगी और एक तरीके से सभी हाई ग्रोथ में बढ़ेंगे। लेकिन मीम टोकन कुछ अलग ही हटके बढ़ने वाले हैं, तो तैयारी कर लो, Shiba Inu ब्रेकआउट देने वाला है और जल्द ही आपको एक बड़ी रैली यहाँ पर दिखेगी, क्योंकि मार्केट ने करेक्शन देना चालू कर दिया था, चार दिन हो गए आज, और मार्केट धीरे धीरे रेंज में बढ़ रहा है क्योंकि BTC एक बड़ी रेंज अभी नहीं दिखा रहा है। तो देर सवेरे अच्छा कुछ होने वाला है, एंट्री नहीं ली है तो ले लेना, स्ट्रॉन्गली बोल रहा हूँ, एंट्री नहीं ली है तो ले लेना। हालांकि कोई क्रिप्टो एडवाइस नहीं है, पर्सनल एडवाइस है, आप अपने हिसाब से रिसर्च जरूर एक बार कर लें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, और शिबा के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर लिखना। नमस्कार।